ओम शांति। अब तक के वीडियो में हमने दादी प्रकाशमणि जी और avyakt bapdada द्वारा अमृत बेले की महिमा, विशेषता व महत्व सुने। अब आज के वीडियो से अमृत वेले का महत्व और बाप दादा द्वारा अमृत बेला के लिए जो श्रीमत दी गई, जो शिक्षाएं दी गई, उनका मनन करेंगे। बाप दादा बोले, विश्व के सामने उदाहरण मूर्त बनने का आधार अमृत बेला। विश्व के सामने उदाहरण मूर्त बनने का आधार अमृत बेला। सहज योगी अवस्था बनाने की युक्ति क्या है? अमृत बेले के महत्व को जानो। यदि अमृत बेले याद की पावरफुल स्थिति बन जाती है तो वह आपको सारे दिन की दिनचर्या में मदद करेगी। अमृत बेले शक्तिशाली स्थिति बनाने से कठिन से कठिन कार्य भी सहज लगेगा और सारे दिन के लिए महानता का अनुभव करेंगे। अमृत बेला मिस करना अर्थात संगम युग की विशेष प्राप्तियों को महत्व न देना। ब्राह्मण कुल की इस मर्यादा को पालन करते चलो तो विश्व के सामने उदाहरण मूर्त बन जाएंगे। अगला पॉइंट बाप दादा बोले, सर्व शक्तियों और सर्व प्राप्तियों का आधार अमृत बेला। सर्व शक्तियों और सर्व प्राप्तियों का आधार है अमृत बेला। अमृत बेले पावरफुल होकर बैठे। अमृत बेले पावर हाउस से जो फुल पावर प्राप्त हो तो यही बड़े ते बड़ा इंजेक्शन है। अमृत बेले बाप से कनेक्शन जोड़ लिया तो सारा दिन माया की बेहोशी से बचे रहेंगे। इस इंजेक्शन की ही कमी है। कनेक्शन ठीक होना चाहिए, ऐसे नहीं कि सिर्फ उठकर तो बैठ गए, यह तो नियम का पालन किया, लेकिन क्या कनेक्शन ठीक है? अर्थात प्राप्तियों का अनुभव होता है। अगर इंजेक्शन लगाएं लेकिन शक्ति का अनुभव ना हो तो समझेंगे इंजेक्शन ने पूरा काम नहीं किया। इसी प्रकार अमृत बेले का कनेक्शन अर्थात सर्व पावर का और सर्व शक्तियों सर्व प्राप्तियों का अनुभव होना यह बड़े ते बड़ा इंजेक्शन है।
अगला पॉइंट बोले बाप दादा, अगर आदि काल ठीक नहीं होगा तो मध्य और अंत भी ठीक नहीं होगा। अगर आदि काल ठीक नहीं होगा तो मध्य और अंत भी ठीक नहीं होगा। पहला पॉइंट बोले इसके अंदर बाप दादा, पहले यह चेक करो कि अमृत बेला आदि काल ठीक है। अगर आदि काल ठीक नहीं होगा तो मध्य और अंत भी ठीक नहीं होगा। आदि काल में अनुभव करने का अभ्यास नहीं है तो सृष्टि के आदि अथवा आदि काल में सर्व सुखों का अनुभव नहीं कर सकेंगे। जैसे सारे दिन का यह आदि काल है, उस आदि काल को अगर छोड़ दो, कुछ समय के बाद व कुछ घंटों के बाद जागते व बैठते हो, वह कनेक्शन जोड़ते हो, तो जितना यहाँ लेट उतना वहाँ लेट, क्योंकि बाप दादा से बच्चों के मिलन का अपॉइंटमेंट समय जो है उससे पहला चांस बच्चों का है, फिर है भक्तों का। अगर भक्तों के टाइम में भी कनेक्शन जोड़ा तो बच्चों जैसा वरदान नहीं पा सकेंगे। इसलिए इस काल का उस काल से कनेक्शन है। तो अमृत बेले ही अपने को चेक करो कि हम आदि काल में आने वाले हैं या कुछ जन्म पीछे आने वाले हैं। यहाँ के घंटे वहाँ के जन्म, यहाँ जितने घंटे कम उतने वहाँ जन्म कम हो जाएंगे। दूसरा पॉइंट, बैठ तो जाते हैं सभी, उस समय की सीन देखो तो बड़ा मजा आएगा। उस समय का दृश्य ऐसा होता है जैसे कि जयपुर में एक हठ योगिनी का म्यूजियम है जिसमें भिन्न भिन्न प्रकार के हठ योग दिखाए जाते हैं। तो अमृत बेले भी उस समय की सीन ऐसी होती है। कोई हट से नींद को कंट्रोल करते हैं, कोई मजबूरी से टाइम पास करते हैं और कोई उल्टे लटके हुए होते हैं। अर्थात जिस कार्य के लिए बैठो वह उसमें नहीं होता। जैसे उन हठ योगियों को दिखाते हैं कि कोई एक टांग पर खड़ा है, कोई उल्टे और कोई कैसे होते हैं। यहाँ भी उस समय का दृश्य ऐसा होता है। कोई एक सेकेंड तो अच्छा व्यतीत करते हैं, फिर दूसरा सेकेंड देखो तो एक टांग पर ठहरते ठहरते दूसरी टांग फिर गिर जाती है। सोचते हैं आज के दिन कुछ जमा कर लेंगे, परंतु होता नहीं है। वह सीन भी देखने की होती है। कोई फिर सोते सोते भी योग करते हैं, जैसे वह हट करते हैं, कांटों पर सोते हैं, यहाँ शेष सैया पर होते हैं। यहाँ के उस समय का पोज भी वंडरफुल होता है। इसलिए सुनाया कि अमृत बेला के महत्व को जानने और उन्हें जानकर जीवन में लाने से महान बन सकते हैं। अगला पॉइंट, अमृत बेले को ठीक करेंगे तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। जैसे अमृत पीने से अमर बन जाते हैं, तो अमृत बेले को सफल करने से अमर भाव का वरदान मिल जाता है। फिर सारा दिन कोई भी विघ्नों में मुरझाएंगे नहीं। अमृत बेले को ठीक करेंगे तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। सदा हर्षित रहने में और सदा शक्तिशाली बनने में अमर रहेंगे। अगला पॉइंट बोले बाप दादा, अगर अमर भाव का वरदान मिलने की बेला, अमर बनने की बेला, अमर भाव का वरदान मिलने की बेला, अमर भाव बनने की बेला है अमृत बेला। इसको कहा जाता है अमृत बेले का समय, अमृत प्राप्त करने का समय, जिससे अमर भाव का वरदान मिल जाता है। अमृत बेले जो अमर भाव का वरदान मिलता है, उस वह अगर ले लेंगे तो अमर बन जाएंगे। वह अगर ना लेंगे तो मेहनत बहुत करनी पड़ेगी। मेहनत और खर्चा दोनों करते हो, नहीं तो अमर भव के वरदान से मेहनत और खर्चा दोनों से छूट जाएंगे। अमृत बेला अर्थात अमृत द्वारा अमर बनने की बेला। हर बात को खुशी से पार करने का आधार है अमृत बेला। हर बात को खुशी से पार करने का आधार है अमृत बेला। सवेरे उठते ही अपने फरिश्ते स्वरूप की स्मृति में रहो और खुशी में नाचते रहो, तो कोई भी बात सामने आएगी उसे खुशी खुशी क्रॉस कर लेंगे।
मन इच्छित फल पाने की अनोखी बेला, प्रभु पालना की परम बेला। अमृत बेला विशेष प्रभु पालने की बेला है। अमृत बेला विशेष परमात्मा मिलन की बेला है। रूहानी रूह रूहान करने की बेला है। अमृत बेला भोले भंडारी के वरदानों के खजानों से सहज वरदान प्राप्त होने की बेला है। जो गायन है मन इच्छित फल प्राप्त करना, वह इस समय अमृत बेले के समय का गायन है। बिना मेहनत के खुले खजाने प्राप्त करने की बेला है। ऐसे सुहावने समय को अनुभव से जानते हो ना, अनुभवी ही जाने इन श्रेष्ठ प्राप्तियों को। तो बाप दादा सभी रूहानी गुलाब को देख देख हर्षित हो रहे हैं। बाप दादा भी कहते हैं, वाह मेरे रूहानी गुलाब, आप वाह वाह के गीत गाते तो बाप दादा भी यही गीत गाते। समझा? अगला पॉइंट बाप दादा बोले, सारे दिन की दिनचर्या अमृत बेले के संकल्प पर। सारे दिन की दिनचर्या अमृत बेले के संकल्प पर। शुभ चिंतन के लिए कितना अथा खजाना मिला है उसको जानते हो ना? अखुट खजाना है ना? शुभ चिंतन अर्थात समर्थ संकल्प। तो समर्थ और व्यर्थ दोनों इकट्ठे नहीं रह सकते। जैसे रात और दिन इकट्ठे नहीं होते, अमृत बेले उठते आंख खोलते ही क्या शुभ संकल्प हुआ चिंतन करना है, यह भी बाप ने सुना दिया है। जैसे अमृत बेला शक्तिशाली बाप के स्नेह सहित शुभ संकल्प करेंगे, वैसा ही सारे दिन पर प्रभाव पड़ेगा। क्योंकि अमृत बेला आदि काल है, सतो प्रधान समय है। बाप द्वारा बच्चों को विशेष वरदानों का विशेष सहयोग का समय है। इसलिए अमृत बेला के पहले संकल्प का आधार सारे दिन की दिनचर्या पर होता है। जैसे गायन है, ब्रह्मा ने संकल्प से सृष्टि रची। संकल्प का इतना महत्व दिखाया हुआ है। ब्रह्मा आदि काल में रचना रचते हैं। वैसे तुम ब्राह्मण आदि काल अर्थात अमृत बेले जैसे संकल्प रचेंगे, वैसा ही सारे दिन की दिनचर्या रूपी सृष्टि ऑटोमेटिकली होती रहेगी।
अगला पॉइंट बाप दादा बोले, जितना अमृत बेला का महत्व रखेंगे उतना महान बनेंगे। जितना अमृत बेला का महत्व रखेंगे उतना महान बनेंगे। बाप जानते हैं बच्चे मेहनत भी बहुत करते हैं, त्याग भी किया है, सहन भी बहुत करते हैं, लेकिन जिससे स्नेह होता है उसकी छोटी सी कमजोरी भी देख नहीं सकते। सदा श्रेष्ठ बनाने की शुभ भावना रहती है। इसलिए यह सब देखते सुनते हुए भी संपन्न बनाने के लिए इशारा दे रहे हैं। बाप दादा सदा बच्चों के साथ हर कदम में सहयोगी हैं और अंत तक रहेंगे। बाप को किसी के प्रति घृणा नहीं होती। सदैव अपकारी के भी के प्रति भी शुभ चिंतक हैं। इसलिए सदा सहयोग लेते चलते चलो। अमृत बेले का महत्व जान बाप द्वारा वरदान लेते रहो। हर एक बच्चे के साथ सर्व स्वरूपों से सर्व संबंध से बाप दादा का सदा हाथ और साथ है। अभी ड्रामा अनुसार समय मिला है, यह अपना लक समझ समय का लाभ उठाओ। विनाश की घड़ी के कांटे आप हो। आपका संपन्न होना समय का संपन्न होना है। इसलिए सदा स्वचिंतक और स्वदर्शन चक्रधारी बनो। अमृत बेले वरदान का समय, अमृत बेले वरदान का समय है। जितना अमृत बेला का महत्व रखेंगे उतना महान बनेंगे। विजयी बनने का साधन है अमृत बेला। अगला पॉइंट बाप दादा बोले, विजयी बनने का साधन है अमृत बेला। जो स्नेह में सदा रहने वाली स्नेही आत्माएं हैं, ऐसे स्नेही आत्माओं को बाप दादा भी सदा स्नेह का रिटर्न देते हैं। किस समय देते हैं? अमृत बेले विशेष। अमृत बेले सहज वरदान मिलता है। वैसे तो सारा दिन अधिकार है, फिर भी वह खास समय है। जैसे विशेष टाइम होता है ना कि इस टाइम पर यह चीज सस्ती मिलेगी, सीजन होती है ना, अमृत बेला विशेष सीजन है, इसलिए सहज प्राप्ति होती है। सभी टीचर्स निर्विघ्न होना, योग का किला मजबूत करो। विशेष जब कोई विघ्न कहाँ आते हैं, तो जैसे अंतर्राष्ट्रीय योग रखते हो, वैसे हर मास संगठित रूप में चारों ओर विशेष टाइम पर एक साथ योग का प्रोग्राम रखो। पूरा झोन का झोन योगदान दे, जिससे किला मजबूत होगा। कोई भी तार नहीं कट सकेगा। जितना सेवा बढ़ाते चलेंगे उतना माया अपना बनाने की कोशिश भी करती रहेगी। तो जैसे कार्य शुरू किया जाता है तो शुद्धि की विधियां की जाती है ना, तो सर्वश्रेष्ठ आत्माओं का एक ही शुद्ध संकल्प हो, विजयी। यह हो गई शुद्धि द्वारा विधि। चारों ओर एक साथ किला मजबूत करो तो विजयी हो जाएंगे। संगम युग पूरा ही अमृत बेला। बाप दादा ने अगला पॉइंट बताया, संगम युग पूरा ही अमृत बेला, जिसमें पहला पॉइंट बाप दादा बोले संगम युग की सब घड़ियां गुड मॉर्निंग है, क्योंकि संगम युग पूरा ही अमृत बेला है। चक्र के हिसाब से संगम युग अमृत बेला हुआ ना, तो संगम युग का हर समय गुड मॉर्निंग ही है। तो बाप दादा आते भी गुड मॉर्निंग में है, जाते भी गुड मॉर्निंग में है, क्योंकि बाप आता है तो रात से अमृत बेला बन गया, तो आते भी अमृत बेले में हैं और जब जाते हैं तो दिन निकल आता है, लेकिन रहता अमृत बेला संगम युग में ही है। दिन सतयुग निकलता तो चला जाता है। और आप लोग सवेरा अर्थात सतयुग का दिन, ब्रह्मा का दिन, उसमें राज्य करते हो। बाप तो न्यारे हो जाएंगे ना, तो पुरानी दुनिया के हिसाब से अभी गुड मॉर्निंग करेंगे, लेकिन चक्र के हिसाब से सदा ही गुड मॉर्निंग है, सदा ही शुभ है और सदा शुभ रहेगा। इसलिए शुभ सवेरा कहें, शुभ रात्रि कहें, शुभ दिन कहें, सब शुभ ही शुभ है। तो सभी को कलयुग के हिसाब से गुड मॉर्निंग और संगम युग के हिसाब से गुड मॉर्निंग, तो डबल गुड मॉर्निंग।
दूसरा पॉइंट बाप दादा बोले, यह संगम युग अमृत बेला है। पूरा ही संगम युग अमृत बेला होने के कारण इस समय की सदा के लिए महानता गाई जाती है। तो पूरा ही संगम युग अर्थात अमृत बेला अर्थात डायमंड मॉर्निंग सदा बाप बच्चों के साथ है और बच्चे बाप के साथ हैं, इसलिए बेहद की डायमंड मॉर्निंग। बाप दादा सदा कहते ही रहते हैं कि व्यक्त रूप में व्यक्त देश के हिसाब से आज भी सभी बच्चों को सदा साथ रहने की गुड मॉर्निंग कहो, गोल्डन मॉर्निंग कहो, डायमंड मॉर्निंग कहो, जो भी कहो वह बाप दादा सभी बच्चों को दे रहे हैं। स्वयं भी डायमंड हो और मॉर्निंग भी डायमंड है। अगला पॉइंट बाप दादा बोले, अमृत बेले की लॉटरी, अमृत बेले की लॉटरी अब नहीं तो कब नहीं। अमृत बेले का अनुभव सभी करते हो। अगर किसी को घर बैठे लॉटरी मिले और फिर भी उसको वह छोड़ दे तो उसको क्या कहेंगे? वह भी घर बैठे लॉटरी मिलती है, अगर अभी इस समय लॉटरी को ना लेंगे तो यह दिन भी याद करेंगे। अभी यह प्राप्ति के दिन हैं, थोड़े समय के बाद यही दिन पश्चाताप के हो जाएंगे। तो जितना चाहो उतना लो, स्पीड तेज करो, सदैव याद रखो, अब नहीं तो कब नहीं। आज भी नहीं लेकिन अभी, आज भी नहीं लेकिन अभी, इसको कहा जाता है तीव्र पुरुषार्थी। अच्छा, ये थे बाप दादा ने जो अमृत वेले का महत्व बताया और हम बच्चों को अमृत वेला की शिक्षाएं दी। अगले वीडियो में हम बाप दादा का रोल और बच्चों का फर्ज सुनेंगे। उसके लिए बाबा के चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें। अच्छा, ओम शांति।